हाई अब्रिवन जैसा कि मैंने अपने फärस्ट निल एक्स्टेंशन वाले वीडियो में आप कहा था कि मैं अब करवाँगी एक्रेलिक निल इसेशचनशन परस्ट मैंने करा था जयल एक्सटेंशन और उसकी सारी डीटेल मैंने आपके शेयर की थी साथी साथ उसे घर पे कैसे रिमूव मैंने किया था वो भी शेयर किया था तो वो वीडियो अगर नहीं देखा तो आप देख सकते हो एक्रेलिक के लिए में इंदॉर के रंजीत अनुमान के पास एक सलून है MP09 वहां पर मैं गई और यहां की सारी सर्विसेस काफ बहुत ही बुरा रहा सबसे पहली बात की मेरा टाइम बहुत जादा यहां पर वेस्ट हुआ जादा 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 नेल एकस्टेंशन और अगर आप जेल कराते हो तो देड़ गंटे लगते हैं। मुझे चार से पाँछ गंटे लग गए क्योंकि यहां पर जो इक्रेलीक की लेयर इनों और ने चड़ाई थी न वह बहुत ही जादा मोती चड़ादी थी और उसे बराबर बराबर करने में बहुत ही जादा उसे बफर करना पड़ रहा था और साथ ही साथ लाइट चली गई थी इनके पास कोई भी बैक अप नहीं था लाइट के लिए और हम अंधेरे में यहां काम हो रहा था मतलब मोबाइल की लाइट जला कर जो कि मुझे बिल्कुल अनप्रोफे लगाया तो नेल अच्छे से बफर नहीं हुए थे तो उबर खाबर से ऐसे लग रहे थे तो पॉलिस लगने के बाद और गंदे लगने लगे तो फिर उस मैंने वहां पर बोला कि नहीं है मुझे नहीं करवाना है फिर मैं इनको शॉप लेके आई शॉप में उस समय भी ला बाकर दुबारा निल एक्सेंशन कराया तो उन्होंने तीन से चार बार जो पुरे प्रोसेस उसमें प्राइमर लगाया फिर ऑईल भी लास्ट में लगाया था क्यूटिकल्स के लिए तो इससे इन दोनों को कराने से मुझे थोड़ा फर्क समझ में आ गया सो यहां पर भी एगरी कर गए और कोई भी पेमेंट नी आई तो यह जो नेल है देख सकते हो आप कुछ इस तरह से दिख रहे है पॉलिश आप देख सकते हो यलो कुछ लगी हुई है जो काफी महनत से मैंने हटाई बफर करकर बहुत घिसना पड़ा और यहां नेल का जो साइज है ना दोनों नेल्स का वो भी अलग अलग इन्हों ने रखा था मैंने बोला भी कि नेल का साइज मुझे अलग लग रहा है यह वाला तो नहीं नहीं हम लोग बाद में मिक्स करके आपका ठीक कर देंगे ऐसा बोला और यहां देख सकते हो अच्छे से बफर नहीं के कारण बहुत लेयर लगाई थी बहुत ही जादा मोटी लगा दी थी तो बहुत ही गंदे लग रहे थे फिर मैंने इसे बहुत ही जादा बफर करके नेल के साइज को कम करके कुछ इस तरह से बनाया है अपने से नेलाट किया क्योंकि मुझे next day travel भी करना था और एक नेल तो यहां देख सक मेरा जोकी बहुत ही जादा मतलब पेंफूल ही कह सकते हो आप वो इस था हॉरेबल टाइप का ही था मेरे नेल्स बहुत ही गंदे लग रहे थे बहुत ही महनत और विजाई के बाद इनका लुक ठोड़ा ठीक हुआ और नेक्ट नेल आइक्स्टेंशन एक्रेलिक यह मैंने राजी में जाकर और यहां आप देख सकते हो दोनों 9C का फरक दोनों ही अलग ही दिख रहे हैं यहां पर जो आक्रेलिक की लियर है आपके बहुत ही दिखाई देगी बिल्कुल फेक नहीं लग канал दिखाई देगए वर एक लाइक ज़रूर कर दीजिये